तो गाइस पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि यून रोंग के फोरहेड पर एक मोल होता है जो कि लीन यांग ने नोटिस करा होता है और इसके बाद लीन यांग अपने मन में बोलता है, क्या ये मोल मेरे रिंग की वजह से तो नहीं हुआ? इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और यून रोंग और लीन यांग कार में कहीं पर जा रहे होते हैं और कार के अंदर यून रोंग गाड़ी चला रही होती है और गाना सुन रही होती है और लीन यांग सोचता है कि यून रोंग आजकल बहुत ही ज़्यादा अजीब बर्ताव कर रही है। क्या ये मेरी गलतफहमी है? इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम हेवन नाइट क्लब को देख पाते हैं, जिसके सामने बहुत सारे स्टूडेंट्स खड़े हुए होते हैं और उनमें से कुछ स्टूडेंट्स बात करते हैं कि लीन यांग अभी तक नहीं आया, क्या उसने हमसे झूठ बोला? इसके बाद वही बंदा यू यांग बाकी स्टूडेंट्स को बोलता है कि ऑफ कोर्स लीन यांग ने तुम लोगों से झूठ बोला है। एक गरीब लड़का जो कि गाँव से आया है, उसके पास इतना पैसा कैसा होगा? ये बात सुनने के बाद एक लड़की बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो बोलती है कि यू यंग, तुम बहुत ही ज़्यादा बोल रहे हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि लीन यंग कहाँ से आता है, लेकिन तुम उसको जज नहीं कर सकते। और यू यंग उस लड़की को बोलता है, मैं लीन यंग को जो चाहे वो बोल सकता हूँ, इसमें तुम्हें कोई दखलंदाजी देने की ज़रूरत नहीं है। क्या तुम्हें उस गरीब लड़के के ऊपर क्रश तो नहीं है? इसके बाद वो लड़की और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो यूयांग को बोलती है कि नन ऑफ योर बिजनेस. इसके बाद यूनरोंग का कार वहाँ पर आकर रुक जाता है और लीनियांग उस कार से बाहर निकलता है और यूनरोंग लीनियांग को बोलती है कि तुम्हें पढ़ाई में और भी ज़्यादा मेहनत करना चाहिए। लीनियांग बोलता है कि ठीक है, तुम्हारे टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स थे वो सभी बात करने लग जाते हैं कि लीनियांग जिस कार में आया है वो कार तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है और उस कार में जो लड़की है वो तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और लीनियांग को देखकर लीनियांग के दोस्त बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। वो बोलते हैं कि हमारा दोस्त कभी भी किसको झूठ नहीं बोलता, वो जो बोलता है वही करके दिखाता है। इसके बाद जो जो लोग लीनियांग के बारे में उल्टा पुल्टा बात कर रहे थे वो बहुत ही ज़्यादा निराश हो जाते हैं और लीनियांग को देखकर यू यांग बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो अपने मन में सोचता है कि लीनियांग को इतनी ज़्यादा खूबसूरत लड़की कैसे मिली। इसके बाद हमें हेवन नाइट क्लब दिखाया जाता है और उस हेवन नाइट क्लब में सभी स्टूडेंट एंटर करते हैं और वो लोग बात करते हैं ये प्लेस तो बहुत ही ज़्यादा लग्जरियस है और उस नाइट क्लब के ऊपर एक झूमर लगा हुआ होता है जिसको देखकर स्टूडेंट्स बात करने लगते हैं कि सिर्फ ये एक झूमर ही दस हजार ई से भी ज़्यादा होगा। इसके बाद वहाँ पर जितने भी वेट्रेस काम करती है वो सभी आ जाते हैं और वो सभी वेट्रेस लीनियांग को देखकर वेलकम करते हैं और बोलते हैं कि लीनियांग आप फाइनली आ गए। इसके बाद लीनियांग उन वेट्रेस को बोलते हैं कि ये पीछे सभी मेरे क्लासमेट्स है, तुम सभी को इनका ख्याल रखना होगा। और लीनियांग का ऐसा ऑर्डर देखते हुए बाकी स्टूडेंट्स बात करने लग जाते हैं कि लीनियंग ऐसे ऑर्डर कर रहा है कि लगता है ये लीनियंग का ही घर है। इसके बाद लीनियंग के दोस्त बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं और वो बाकी स्टूडेंट्स को बोलते हैं कि देखा हमारा लीनियंग दोस्त क्या क्या कर सकता है। तभी एक वेट्रेस लीनियंग के पास आकर धीरे से कान में बोलती है कि मिस्टर उल्फ आपके लिए नाइन्थ फ्लोर में वेट कर रहे हैं। लीनियंग उस वेट्रेस को बोलते हैं कि ठीक है तुम टेंशन मत करो। इसके बाद लीनियंग सीधा लिफ्ट में आकर नाइन्थ फ्लोर में पहुंच जाता है और लीनियंग नाइन्थ फ्लोर में आकर एक रूम का दरवाज़ा खोलता है, जिस रूम के अंदर उल्फ और कुछ लोग मीटिंग कर रहे होते हैं और उल्फ लीनियंग को देखकर बोलता है कि ब्रदर यहाँ पर आकर बैठ जाओ जल्दी से। इसके बाद वहाँ पर बाकी जितने भी लोग थे वो लीनियंग को देखकर बोलते हैं कि मैंने इसको पहले देखा है। और वहाँ पर और एक गैंग का लीडर बोलता है हाँ मुझे याद है, ये बच्चा मुझे याद है। इसके बाद और एक गैंग का लीडर लीनियंग को बहुत ही ध्यान से देखता है और इन लोगों का ऐसा बर्ताव देखकर लीनियंग अपने मन में सोचता है कि इन लोगों का इंटेंशन बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। और ठीक यही पर ही एपिसोड 52 खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन ऑल पे सेट कर लेना। टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। सायोनारा।